हाय दोस्तों, मैं पिंकी स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम बनाने वाले हैं कुर्ती के गले में लुप्स वाली डिज़ाइन। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए फ्रेंड हमें एक फैब्रिक की ज़रूरत है। ये देखिए फ्रेंड, हमने पहले से कटिंग करके रखा हुआ है। इसके बाद डिज़ाइन को बनाने के लिए फ्रेंड हमें लेना है एक पेस्ट्री पेपर। पेस्ट्री पेपर को हम डबल फोल्ड कर लेंगे। इसके बाद हमें यहाँ पे निशान लगाना है। तीन इंच हम गले की चौड़ाई लेंगे फ्रेंड। इसके बाद साढ़े छः इंच हमें गले की लंबाई लेनी है। यहाँ पर भी हमें तीन इंच पर एक मार्क कर लेना है। उसके बाद हमें एक बॉक्स बना लेना है। अब इसी बॉक्स में हम डिज़ाइन को ड्रॉ करेंगे। यहाँ पे हमें तीन इंच लेना है गले के नीचे। यहाँ हम एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए हमें एक लकीर खींचनी है। इसके बाद हमें डिज़ाइन को बना लेना है। एक एक इंच हम डिज़ाइन के बाहर एक मार्क लगाएंगे। इसे भी हम अच्छे से बना लेंगे। इसके बाद हमें इसकी कटिंग कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड, कटिंग हमारी हो चुकी है। इसके बाद हमें एक फैब्रिक चाहिए, उसके ऊपर हमें इसे रख लेना है अच्छे से। इसके बाद इसको हमें प्रेस कर देना है। ये देखिए फ्रेंड, हमने प्रेस कर लिया है, ठीक है। इसके बाद हम हाफ इंच यहाँ छोड़ते हुए हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। कटिंग करने के बाद यहाँ पे हमें छोटे-छोटे कट लगा देने हैं। अब इसे हमें फोल्ड करके यहाँ पे सिलाई लगानी है। ऐसे फोल्ड करते हुए जाना है, सिलाई लगाते हुए। पूरे पे हमें सिलाई लगा लेनी है फ्रेंड। ये देखिए सिलाई लग चुकी है। इसके बाद इसे हमें डबल फोल्ड कर लेना है। सेंटर में हमें कट लगा देना है। इसके बाद हम लेंगे कुर्ती के फैब्रिक को, इसे भी हमें डबल फोल्ड कर लेना है। यहाँ पर भी हम सेंटर में एक कट लगा लेंगे। उसके बाद गले की डिज़ाइन को हमें kurti में अटैच कर देना है। सेंटर से सेंटर मिला के हमें रखना है, जहाँ हमने कट लगाया है। इसके बाद यहाँ से हमें बीच में एक कच्ची सिलाई लगा देनी है। आप चाहे तो पिनअप भी कर सकते हैं। सेंटर में हमने देखिए सिलाई लगा दी है। इसके बाद हम डिज़ाइन के किनारे किनारे में सिलाई लगाएंगे। जो हमारा पेस्ट्री पेपर है उसके एकदम किनारे ही हमें सिलाई लगानी है फ्रेंड। बहुत ही आराम से हमें सिलाई लगानी है, कोई जल्दबाजी नहीं है। अगर हम जल्दबाजी करेंगे फ्रेंड तो हमारा डिज़ाइन ख़राब भी हो सकता है, गले का आकार हमारा अच्छे से नहीं बनेगा। अब इसकी cutting कर लेंगे हम हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए। यहाँ पे हम कट लगा लेंगे दोनों कॉर्नर पे। उसके बाद हमें छोटे छोटे कट पूरे गले में लगा लेना है। अब इसके बाद हम इसको पलट देंगे। पलटने के बाद हम किनारे में एक सिलाई लगा लेंगे। बिल्कुल किनारे में सिलाई लगानी है। किनारे में सिलाई लगाने के बाद ये देखिए कुछ ऐसी इस तरह हमारा डिज़ाइन बन के रेडी है। उसके बाद हम हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए एक कच्ची सिलाई लगा लेंगे फ्रेंड। जो हमने गले की पट्टी को लगाया है उसे अटैच करने के लिए। बाद में हम इसे तुरपाई करके कच्ची सिलाई को हम खोल सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, हमने सिलाई लगा ली है। पीछे की तरफ हम देख लेंगे। ये देखिए कच्ची सिलाई हमने यहाँ पे लगाई थी। यहाँ पे हमें तुरपाई करना है। उसके बाद कच्ची सिलाई को हमें खोल देना है। इसके बाद हम बनाएंगे एक डोरी। यहाँ पे हमें एक धागा लेना है, मोटा सा धागा लेना है, बीच में रख के हमें यहाँ पे स्टिच कर देना है। उसके बाद फ्रेंड हमें किनारे में सिलाई लगा देनी। जितनी मोटी आप डोरी बनाना चाहते हैं उतनी मार्जिन लेते हुए हमें सिलाई लगा देनी है। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक की हम cutting कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड हम डोरी को पलट लेंगे। इस धागे को हमें ऐसे खींचना है, जो हमने बीच में धागा डाला था उसी को हमने खींचना है। ये देखिए फ्रेंड, बहुत ही आराम से हमने डोरी को बना लिया है। ये अलग तरीका है डोरी बनाने का। इसके बाद ढाई ढाई इंच की हमें चार लूप्स cutting कर लेनी है।
आप चार, पाँच, छः, सात, आप चाहे जितनी भी लुप्स लगा सकते हैं गले के हिसाब से। यहाँ पे हमने चार ही लुप्स लगाए हुए हैं। इसके बाद हमें फैब्रिक लेना है। दोनों तरफ़ से हमें हाफ़ हाफ़ इंच फोल्ड कर लेना है। उसके बाद एक बार और हम डबल फोल्ड कर लेंगे। हमें उल्टे की तरफ़ फोल्ड करना है। उसके बाद यहाँ पे किनारे में सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगाने के बाद फ्रेंड हमें ऐसे पलट लेना है। कुछ इस तरह से हमारी पट्टी बन के रेडी हो जाएगी। इसके बाद हमें किनारे में सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए पट्टी बन के रेडी है। इसके बाद हम लेंगे कुर्ती का फैब्रिक। अब इसमें हम पट्टी को अटैच करेंगे। पट्टी को अटैच करते समय हमें साथ ही साथ हमें लुप्स को भी लगा लेना है। दोनों को हमें साथ ही साथ में स्टिच कर लेना है। गले के नीचे और पट्टी के बीच में हमें इस लुप्स को रखना है। दोनों साथ ही साथ सिंगल सिलाई में हमारी स्टिच हो जाएगी। यहाँ पे हमने चारों लुप्स लगा दिए हैं। ये देखिए हमारी लुप्स लग चुकी हैं। इसे हम ऊपर कर लेंगे। उसके बाद हमें यहाँ सौ बटन लगानी है। छोटे छोटे हमने सौ बटन लिए हैं। यहाँ पे हमने बटन लगा देना है। जब तक हम यहाँ पे बटन लगाते हैं फ्रेंड, चलिए फटाफट से हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर हमारे बताने का तरीका आपको अच्छा लगा हो, हमारी वीडियो अच्छी लगी हो फ्रेंड, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। हमारी पूरी वीडियो देखने के लिए फ्रेंड आप लोगों का बहुत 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 धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।